Hello guys, as we all know that India is suffering with the biggest problem of unemployment और इसीलिए सब अपने अपने डिपार्टमेंट्स और मिनिस्ट्रीज़ में कोई ना कोई वैकेंसी निकालते रहते हैं। लेकिन कभी होता यह है कि वैकेंसीज निकल जाती हैं तो या तो उनका कोई एग्जाम नहीं होता, अगर एग्जाम होता भी है तो किसी दूसरे स्टेट का एग्जाम किसी दूसरे स्टेट या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के एग्जाम से आके क्लेश हो जाता है, यानी मिल जाता है और डेट, डेट का इशू अक्सर बना रहता है। ऐसा ही भी रिसेंटली हुआ है RRB Stenographer के मेंस यानी स्किल टेस्ट में और RSMSSB के जो राजस्थान वाली भर्ती है उसके मेंस में, क्योंकि दोनों की डेट एक्चुअल में थोड़े-थोड़े ही कंपेरेबल में है। RSMSSB कंडक्ट करवा रहा है 29 से 31 अक्टूबर और आरआरबी जहाँ तक मुझे पता है वो करवा रहा है 27 से ऑनवर्ड्स, यानी वो भी लगभग 31 या नवंबर के 1-2 तक करवा सकता है। अब बच्चों का एक बड़ा क्वेश्चन पैदा हुआ कि अगर हमारी डेट्स एक ही समय आ गई किसी दोनों एग्जाम की, देन इन दिस इज क्या हम हमारी डेट को चेंज करवा सकते हैं, क्या हम हमारी जो, अ, डेट है या पारी है उसको पोस्टपोन करवा सकते हैं, क्योंकि रेलवे के एग्ज़ाम लगते हैं उनके रेस्पेक्टिव जोन में और राजस्थान वालों के जो एग्ज़ाम लगेंगे वो जयपुर, अ, में ही लगेंगे सारे। तो आने जाने का बड़ा इशू है, क्योंकि अगर किसी स्टूडेंट का चेन्नई, जैसे मेरा खुद का चेन्नई है, तो मुझे जाने में कम से कम अगर मैं बाय प्लेन भी जाता हूँ तो मुझे लगभग 9 से 10 घंटे लगेंगे। तो सभी बच्चों का इशू है क्या हम डेट चेंज करवा सकते हैं, तो इसी पे ही वीडियो है, पूरा देखिएगा, सारे कन्फ्यूजन मैंने क्लियर कर दिए हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि कल यानी 13 तारीख को, 13 अक्टूबर को RSMSSB अपना नोटिस जारी कर दिया, नोटिफिकेशन दे दिया और कहा कि यहाँ, अ, 29 अक्टूबर से 31 अक्टूबर तक आपके एग्जाम ज़रूर लगेंगे और इसकी फिलिंग जो है वो फॉर्म पर, अ, फीस जमा कराने वाली डेट वगैरह सब उन्होंने आराम से दे दी। अब सब लोगों ने आरआरबी को किया ईमेल कि हमारे वो एग्जाम बीच में है तो आप अपने डेट को आगे पीछे कुछ कर सकते हैं तो कर लीजिए। तो अब इन प्रयासों से क्या फल निकला मैं अब आपको दिखाता हूँ। दोस्तों, जब मैंने आरआरबी को ईमेल किया कि मेरे दो एग्जाम्स की डेट क्लेश हो गई है, आपस में आके टच हो रही है, तो उन्होंने मुझे ईमेल का जो रिप्लाई दिया उसमें उन्होंने सिर्फ इतना सा कहा कि जो हमने नोटिफिकेशन निकाला था उसके, अ, एनेक्सचर 13.3 को आप जाकर के गौर से देखिए वहाँ पर क्या लिखा हुआ है। तो मैंने यहाँ हिंदी और इंग्लिश दोनों में इसको लगा रखा है। हिंदी में ही कहते हैं कि कंप्यूटर आधारित परीक्षा, स्टेनोग्राफी टेस्ट, ट्रांसलेशन टेस्ट जो भी आप पर लागू होते हैं मेंस के लिए, तथा दस्तावेज सत्यापन, चिकित्सा जांच और भी फलाना फलाना जो भी चीज़ें हैं, रेलवे भर्ती बोर्ड द्वारा उनको लागू किया जाएगा और उसकी सूचना उम्मीदवारों को विधिवत दी जाएगी। उक्त में से किसी भी क्रियाकलाप में स्थगन, स्थान, तिथि या पारी में परिवर्तन संबंधी अनुरोध किसी भी परिस्थिति में स्वीकार नहीं किया जाएगा। All the changes of postponement, postponement of any of the above activity for the change of venue, date and shift will not be entertained in any circumstances. So इसका मतलब यह है कि आप चेंज नहीं करवा सकते हैं। नाउ इट्स योर डिसीजन कि अगर आप कौन सा एग्जाम की आपकी प्रिपरेशन अच्छी है तो वो आप देने जाएं बिल्कुल, लेकिन आपके पास अब ऑप्शन नहीं है कि आप इनसे कैसे इनको हैंडल कर सकते हैं, क्योंकि आपको एक चीज़ तो चुननी ही पड़ेगी। ये बस हो गया और आपके पास भी अगर कोई सोल्यूशन है तो मुझे बताइए। वैसे इसका सोल्यूशन कुछ भी नहीं है, मैंने सारे हथकंडे अपना के देख लिए हैं। तो अब आपको डिसाइड करना है आपका कौन सा एग्जाम है, आपका क्लेश हुआ है नहीं हुआ, ये मुझे आप कमेंट करके बता सकते हैं। और साथ ही साथ बताइए कि आपकी प्रिपरेशन दोनों में से किस एग्जाम की ज़्यादा अच्छी है। तो मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में ऐसी किसी इन्फॉर्मेशन के साथ। और भी किसी समस्या के लिए Steno RJ को सब्सक्राइब कीजिए, डिस्क्रिप्शन के लिए साथ बने रहिए Steno RJ के साथ। मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में।